आज मैं बनाने वाली हूँ टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। इसे हम कच्चे चावल से बनाएंगे और ये बहुत ही सॉफ्ट एंड फ्लफी बनता है। इसे आप सुबह या शाम के नाश्ते में भी बना सकते हैं। इसके साथ हम बनाएंगे टेस्टी चटनी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ मैंने एक कप कच्चे चावल लिया है। चावल को मैंने धोकर तीन से चार घंटे के लिए भिगो दिया था। अगर आपको सुबह ये नाश्ता बनाना है तो चावलों को रात को ही भिगो कर रख दे और सुबह इस नाश्ते को बनाएं। हमारे चावल अच्छे से फूल चुके हैं। अब हम इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। साथ ही में इसमें दो बॉयल आलू भी डाल देंगे। आलू डालने से चावल का बैटर बहुत ही सॉफ्ट एंड स्मूथ बनेगा। आप देख सकते हैं कि बैटर कितना स्मूथ बना है। बैटर को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। आप देख सकते हैं कि बैटर सॉफ्ट एंड स्मूथ है, एकदम रिबन कंसिस्टेंसी जैसा। इस नाश्ते को और भी हेल्दी बनाने के लिए इसमें हम कुछ सब्जियां ऐड करेंगे। एक कप बारीक कटा हुआ प्याज, एक कप बारीक कटा हुआ गाजर, एक कप बारीक कटा हुआ टमाटर, आधा कप बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, दो हरी मिर्च, इसे भी मैंने बारीक काट लिया है, थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। साथ ही इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालकर अच्छे से मिक्स करें। सारी सब्जियों को अच्छे से मिला लें। आप चाहें तो इसमें हरी मटर भी डाल सकते हैं। मटर को हल्का सा मिक्सी में दरदरा पीस कर डालें। इससे नाश्ता और भी हेल्दी बनता है। सब्जियां डालने के बाद बैटर थोड़ा थिक हो गया है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ। पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बैटर को दस से पंद्रह मिनट के लिए फूलने रख देंगे। जब तक के बैटर फूल रहा है तब तक हम इस नाश्ते के साथ खाने के लिए चटनी बना लेंगे। चटनी बनाने के लिए थोड़ा फ्रेश हरा धनिया लेंगे, चार लहसुन की कलियां, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च और आधा कप फुटाना डालेंगे। साथ में थोड़ा पानी डालकर चटनी को अच्छे से पीस लेंगे। चटनी तैयार है। इसमें हम थोड़ा नमक डालकर मिला लेंगे। दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं, बैटर भी फूल चुका है। बैटर थोड़ा थिक हो चुका है। इसमें हम थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। बैटर रेडी है। अब हम इसे बना लेंगे। एक पैन में थोड़ा तेल डालें।
तेल जब गर्म हो जाए तब इसमें थोड़ा बैटर डालेंगे। लगभग मैंने दो चम्मच बैटर डाला है। बैटर को पैन में अच्छे से सेट कर देंगे और ढककर तीन से चार मिनट पकाएंगे। तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे पलट लेंगे। साइड से थोड़ा ऑयल डालकर ढक्कन लगा देंगे और दूसरी साइड भी पकने देंगे। दूसरी साइड भी हमें इसे तीन से चार मिनट पकाना है। तो देखिए कितना अच्छा नाश्ता बना है। राइस वेजिटेबल पैनकेक तैयार है। इसे सुबह या शाम के नाश्ते में खाएं। सुपर हेल्दी एंड टेस्टी नाश्ता है ये। देखिए कितना सॉफ्ट एंड फ्लफी बना है। एक बार इस नाश्ते को बनाकर ज़रूर ट्राई करें, यह आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगा।